बड़े फिलोसफिकल दृष्टि मुरली सुना रहे हैं और जिसमें बाबा ने बहुत सारी संस्कारों की बात कही। गीता का ज्ञान का सार है नष्ट मोहा, और नष्ट मोहा किन किन बातों में होना है। सबसे पहले देह, दूसरा है देह के संबंधी, तीसरा है पदार्थ और फोर्थ है संस्कार। तो बाबा ने जैसे देह और देह के बाकी सब, अब इसमें हमें देखना है कौन सा हमारे लिए सबसे चैलेंजिंग है, क्योंकि अगर स्टार्टिंग से करे तो वो सबसे इजीएस्ट होगा। संस्कारों पर मेहनत वो तब होता है ज़्यादा जब देह के ऊपर मेहनत कम होती है। तो अब बाबा के शब्दों में सुनेंगे उसका पुरुषार्थ भी कैसे करना है। अट्ठाईस पाँच, मीठे बच्चे, बाप द्वारा तुम्हें जो सृष्टि के आदि मध्य अंत की नॉलेज मिली है इसे तुम बुद्धि में रखते हो, इसलिए तुम हो स्वदर्शन चक्रधारी। प्रश्न है, रूह को पावन बनाने के लिए रूहानी बाप कौन सा इंजेक्शन लगाते हैं? बाबा कौन सा इंजेक्शन लगाते हैं रूह को पावन बनाने के लिए?
मन मना भव।
मन मना भव का। यह इंजेक्शन रूहानी बाप के सिवाय कोई लगा नहीं सकता। सिर्फ मुझे याद करो, मन को मेरे में लगाओ। बाप कहते मीठे बच्चे तुम मुझे याद करो, बस याद से ही आत्मा पावन बन जाएगी। याद आत्मा करती रहेगी, पावन बनती जाएगी। इसमें संस्कृत आदि पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। बाप तो हिंदी में सीधे शब्दों में सुनाते हैं। रूह को जब ये निश्चय हो जाता, कौन सा? रूह को जब ये निश्चय हो जाता कि रूहानी बाप हमें पावन बनने की युक्ति बता रहे हैं, तो विकारों को छोड़ती जाती है। प्योर बने बिगर विकार छुड़ेंगे नहीं। और स्टार्टिंग है काम विकार। अगर हम सोचे क्रोध पर मेहनत करें, लोभ पर मेहनत करें, पर काम विकार पर उसको थोड़ा रिलैक्स करें, नहीं छूटेगा। स्टार्टिंग है इस सृष्टि का शुरुआत का दर्द का शुरुआत कहाँ से हुई? कौन से विकार से हुई? कौन से विकार से हुई? काम विकार।
ये अभी
काम विकार, देह की भान। और तो जब शुरुआत उससे हुई तो एंड भी उसी से ही होगा। वो रूट कॉज है। इस
आवाज नहीं है दीदी, आवाज नहीं है।
ओम शांति। रूहा ओम शांति का अर्थ तो बच्चों को समझाया है। आत्मा अपना परिचय देती है। मेरा ओम शांति मतलब क्या? देखो, मेरा इंट्रोडक्शन, मेरा स्वरूप शांत है। और मेरा दूसरा इंट्रोडक्शन ओम शांति का मीनिंग, मेरा रहने का स्थान शांति धाम है, जिसको परम धाम निर्वाण धाम भी कहा जाता है। बाप भी कहते देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो, बाप को याद करो। वह है पतित पावन। यह कोई भी नहीं जानते कि हम आत्मा है, यहाँ आए हैं पाठ बजाने। अब ड्रामा पूरा होता है, वापस जाना है। इसलिए कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो। पूरा होता है। जब भी कंपनी को वाइंड अप करते हैं ना, सबसे पहले क्या करते हैं? वाइंडिंग अप चल रहा है कंपनी का, तो क्या करते हैं? बोलो भाई, मनोज भाई कहाँ गए? गुलाब भाई,
जहाँ जहाँ जो ट्रांजैक्शंस हैं जो किए हुए हैं उन सबको
उनको पहले देखते हैं। तो बाबा कहते हैं तो वह है पतित पावन।
तो क्योंकि अब घर जाना है, वाइंड अप करना है, तो जो भी मेरे क्रेडिटर्स है, लेनदार है, विकर्मों का खाता जिसके साथ बना हुआ है, तो उसको क्लियर करो। याद योग बल से करो, भोग बल तो हो ही होगा ही नेचुरली, योग बल इसको इस संस्कृत में कहते हैं मन मना भव। बाप ने कोई संस्कृत में नहीं कहा है, बाप तो इस हिंदी भाषा में समझाते हैं। जैसे गवर्नमेंट कहती है कि हिंदी भाषा होनी चाहिए। हम्म, कोई भी आ, मतलब जितना आ, क्या बोलते हैं उसको इंटरेस्टिंग लेक्चर करना होता है तो उतना वो पूरे मासेस को समझ में आए वैसा होना चाहिए। अगर एक दो को हाई फाई करो और एक दो को समझ में आए या एक पूरे एक सेक्शन को समझ में आए, और इतना बड़ी जनता है, दो लाख का क्राउड है और दो हजार है बहुत अच्छे संस्कृत या हिंदी के ज्ञाता, इंग्लिश के, इंग्लिश में बोला जाए तो मतलब किसको बोल रहे हैं, दो हजार के क्राउड को, तो वो मास के लिए नहीं हुआ, फिर वो इंटरेस्टिंग नहीं कहा जाएगा। तो परमात्मा ने गीता का ज्ञान किसके लिए दिया? फर्स्ट ऑफ ऑल तो मतलब वो भाषा में देगा ना जो सबको समझ में आए, मेजॉरिटी को समझ में आए, वो भाषा में देगा। तो वो संस्कृत में क्यों देगा? कितनों को संस्कृत समझ में आती है? अगर वो इतनी ओरिजिनल भाषा है तो वो तो हमारे इसमें करिकुलम में होना ही चाहिए, एजुकेशन के करिकुलम में। तो बोल बोला ही नहीं जाता है, समझना तो आगे की बात, कितने वर्ड्स तो संस्कृत के बोल भी नहीं पाते।
इसका जो ये जो शब्द है ना दीदी संस्कृत, इसी में इसका मीनिंग छुपा हुआ है कि
तो इसलिए बाबा कहते हैं कि संस्कृत में नहीं सुनाएगा बाबा, आत्मा अपना परिचय देती है, मेरा स्वरूप, सॉरी, बाप तो इस हिंदी भाषा में समझाते हैं। जैसे गवर्नमेंट कहती है कि हिंदी भाषा होनी चाहिए, बाप ने भी वास्तव में हिंदी में ही समझाया है, परंतु इस समय अनेक धर्म मठ पंथ होने के कारण भाषा भी अनेक प्रकार की कर दी। सतयुग में इतनी भाषाएं होती नहीं है, एक भाषा, भाषा के कारण भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बहुत हो जाता है। एनी दो चीज होते ही कंपैरिजन होगा, फिर कंपटीशन होगा, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगी। कोई भी दो चीज होती, तो इसलिए शरीर का भी फीलिंग नहीं, मैं आत्मा हूं, क्योंकि शरीर होते ही दो की फीलिंग आ जाएगी, ये शरीर और वो शरीर अलग अलग है, तो फिर भाषा दो कैसी होगी वहां? तो एक ही भाषा है हिंदी। इसलिए हमारे बाबा के जो डबल विदेशी बच्चे ना, वो सब लोग हिंदी की क्लासेस करते हैं, मतलब अलग से मधुबन आते हैं तो स्पेशली, क्योंकि सतयुग में यही भाषा होगी और अभी भी समझने का मजा आता है उनको। परंतु इस समय अनेक धर्म मठ पंथ होने के कारण भाषाएं भी अनेक प्रकार की। गुजरात में रहने वालों की भाषा अलग, जो जिस गांव में रहते वो वहां की भाषा जानते हैं। अनेक मनुष्य हैं, अनेक भाषाएं हैं। सतयुग में तो एक ही धर्म था, एक ही भाषा थी। अभी तुम बच्चों को सृष्टि के आदि मध्य अंत की नॉलेज बुद्धि में है, यह कोई शास्त्र में नहीं है। सृष्टि के आदि मध्य अंत कोई शास्त्र में है जो बाबा सिखाते इतना क्लियर? कोई भी शास्त्र में नहीं है। इतनी ब्लो बाय ब्लो इंसिडेंट जो बाबा बताते हैं, ऐसे हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, कहीं नहीं है। और जब मेन तो क्या है, मतलब इधर त्रेता युग की बात कर दी, इधर सतयुग की बात कर दी, कनेक्शन नहीं किया, तो उससे क्या हुआ है, कोई स्टोरी नहीं बनी है। कोई भी स्टोरी कब बनती है, हर सीन का दूसरे सीन से कनेक्शन होना चाहिए। अब स्टोरी क्या बनेगी, नरसिंह अवतार हो गया, बस वो हाईलाइट बता दिया सतयुग में, उसके बाद सीधा रावण राज्य शुरू हुआ। अब बीच में की क्या स्टोरी है फिर? हाइलाइट्स ऑफ द ईरा बताने से डिस्क्रिप्शन ऑफ द ईरा नहीं होती है। तो हाईलाइट है, ठीक है, हम कहेंगे देवी देवता रहते हैं सतयुग में, त्रेता में राम सीता का राज्य है, खत्म, द्वापर में भक्ति है, ऐसे थोड़ी कोई स्टोरी बनती है। इसलिए बाबा कहते हैं कि आदि मध्य अंत की नॉलेज ये कोई शास्त्रों में नहीं है, ये ऐसा कोई शास्त्र ही नहीं जिसमें नॉलेज हो, न कल्प की आयु का ही लिखा हुआ है, न किसको मालूम है। सृष्टि तो एक ही है, सृष्टि का चक्र फिरता रहता है, नई से पुरानी, पुरानी से फिर नई होती है। इसको ही कहा जाता है, इस नई से पुरानी, पुरानी से नई, इसको ही कहा जाता है स्वदर्शन चक्रधारी। जिसको इस चक्र का नॉलेज है, इस उसको कहा जाएगा स्वदर्शन चक्रधारी। नई से पुरानी, पुरानी से नई, इसको कहते हैं चक्र। स्वदर्शन चक्र है, चलता रहता है। और इसकी नॉलेज जिसको है उसको कहा जाएगा, कितनी अच्छी बात कही, स्वदर्शन चक्रधारी। कितने स्वदर्शन चक्रधारी है? <laughs> जिसको नॉलेज है वो स्वदर्शन चक्रधारी है। आत्मा को ज्ञान रहता है इस सृष्टि, ये सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, वह फिर कृष्ण को विष्णु को स्वदर्शन चक्र दे देते हैं। अब आप समझाते हैं, देखो ये भी एक डरावना पोज है। मेरे हाथ में चाकू घूमता रहे, हम्म, सपोज तलवार दिया है, वो तलवार ऐसे मतलब ऐसे ऐसे करता रहे तो क्या लगेगा? डर लगेगा या प्यार आएगा? हथियार दिया है और वो घूमता हुआ ऑलवेज, ओनली हथियार देते वो भी एग्रीड है, बट वो घूमता हुआ।
उसके बाद उसके बाद जाने में ही डर लगेगा कि कट ना जाए।
हाँ, कोई ऐसा मुझे बताता रहे तलवार से, फिर तो बहुत मुश्किल है। तो कितना गहरा मीनिंग था, उसको ऐसे ही बोल दिया असुर के गले। अभी एक दो असुर भी काटा, अगर यूज भी किया, सारा समय घूमता है तो सारे ही असुरों को मारते ना, अभी एक दो खाली शिशुपाल को मारा। हम्म, बोलो।
दीदी भाषा के बारे में कि बाबा जो है।
तो बाबा कहते हैं सतयुग में इतनी भाषाएं होती नहीं जितनी यहाँ है। सॉरी, स्वदर्शन चक्र की बात कर रहे हैं ना, तो उसको कहा जाता है स्वदर्शन चक्रधारी। आत्मा को ज्ञान रहता है ये चक्र कैसे फिरता है। अब बाप समझाते, उन्हों को तो नॉलेज थी नहीं, सृष्टि के आदि मध्य अंत का नॉलेज बाप ही देते हैं। यह है स्वदर्शन चक्र। बाकी कोई हिंसा की बात ही नहीं जिससे गला कट जाए, ये सब झूठ लिख दिया है। ये नॉलेज बाप के सिवाय कोई मनुष्य मात्र दे न सके। अब स्वदर्शन चक्र और कहीं यूज नहीं करता है, गला काटने के लिए यूज किया है। अब इसके पीछे रहस्य क्या है सोचो।
क्यों और कहीं हाथ भी तो काट सकते, इधर गला ही काटो।
ईगो अहंकार उसका प्रतीक सिर होता है ना।
हम्म सारे विकार तो ऊपर ही होते हैं ना। हम्म।
सिर का है ना समझ पूरा। तो स्वदर्शन चक्र की पूरी समझ देकर पूरे हमारे सारे इंद्रिय को चेंज किया बाबा ने। दृष्टि चेंज, दृष्टिकोण चेंज हो गई तो दृष्टि चेंज हो गई। इसी तरह सुनने की नेचर वो चेंज हो गई, सब कुछ चेंज हो गया। ये नॉलेज सिवाय बाप के कोई दे न सकते, मनुष्य को कभी भगवान नहीं कह सकते। जबकि ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी देवता कहा जाता है, जो बाप की महिमा वह देवताओं की भी नहीं है। बाप तो राजयोग सिखा रहे हैं, ऐसे नहीं कहेंगे बच्चों की भी वही महिमा है जो बाप की है। बच्चे फिर भी पुनर्जन्म लेते हैं, बाप तो पुनर्जन्म में नहीं आते। बच्चे बाप को याद करते हैं, ऊंचे ते ऊंचा है भगवान, वह सदा पावन है। बच्चे पावन बन फिर पतित बनते हैं, वह बाप तो है ही पावन। बाप का वर्षा भी जरूर चाहिए बच्चों को। एक तो मुक्ति चाहिए, दूसरा जीवन मुक्ति चाहिए। शांति धाम को मुक्ति और जीवन मुक्ति और मुक्ति किसको कहते हैं? क्लियर है ना सबको? हम्म, पुरानों को तो क्लियर है, नयों को मुक्ति और जीवन मुक्ति क्लियर है। तो शांति धाम को मुक्ति, सुख धाम को जीवन मुक्ति कहा जाता है। मुक्ति तो सबको मिलती है। अब देखो घर जाना है, घर जाने के लिए कोई तैयारी नहीं करनी पड़ती, घर जाने का सबको हक है। लेकिन कहीं रूल करना है वहां तैयारी करनी होती है, उसके लिए ट्रेनिंग होती है, उसके लिए प्रूव करना पड़ता है। तो मुक्ति के लिए किसी को मेहनत करनी पड़ेगी? परम धाम जाना है, हम्म बोलो, परम धाम जाने की मेहनत किसी को करने की जरूरत है? लोग सोचते हैं मोक्ष मिले, मोक्ष मिले, मोक्ष के लिए क्या मेहनत करनी है? मोक्ष तो हक है सबका, ऊपर जाना, घर जाना, कोई घर जाने के लिए बल्कि बाकी जगह प्रूव करना है, घर जाने में कौन किसको प्रूव करना पड़ता है? इसलिए बाबा कहते हैं मुक्ति तो सबको मिलती है, प्रूव कहाँ करना है? बोलो विनोद भाई, प्रूव कहाँ करना है?
यहाँ यहाँ नई जगह नई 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 जगह जाना है।
दीदी
हाँ कहाँ?
वो भी सतयुग में
दीदी मुक्ति तो मुक्ति तो वो मांगते हैं ना सॉरी डबल।
तो सतयुग में आने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी।
हम्म मुक्ति तो सतयुग में आने की मेहनत चाहिए ना, जीवन मुक्ति जो पढ़ेंगे तो मुक्ति तो सबको मिलती है। भारत में बरोबर जीवन मुक्ति थी, सतयुग में सिर्फ एक ही भारत खंड था, लक्ष्मी नारायण का राज्य था। बाबा ने समझाया लक्ष्मी नारायण के मंदिर में सबसे जास्ती बनाते हैं, बिड़ला आदि जो मंदिर बनाते वो ये नहीं जानते। किसी ने पूछा कि वर्षा है ना शिव बाबा का, तो सतयुग भी तो वर्षा ही है ना, फिर उसमें क्या प्रूव करना है, वर्षा तो सबको मिलना है, तो उसमें क्यों प्रूव करने की जरूरत है? हक के लिए कोई प्रूव करना पड़ता है क्या किसी को? क्या कहेंगे?
पद क्या पाएँगे, क्या पद पाएँगे उसके लिए?
हम्म, वो तो ठीक है, लेकिन अगर जनरल उसको अंडरस्टैंड करे उसको।
फादर से फादर से फादर से हक तो मिल ही जाएगा, फादर मानने से।
हाँ, क्या होता है कि अगर फादर के पास बहुत बच्चे हो तो चाहे हक तो देना है, फिर, फिर तो उसको थोड़ा कुछ तो क्राइटेरिया रखनी पड़ेगी ना। बहुत बच्चे हो, अब सारों को वो तो राजा नहीं बनाएगा ना, सारों को तो बिजनेस नहीं देगा, पूरा अपना रूलर नहीं बनाएगा इतने सारे हो। तो जब बाबा को सब बच्चों को वर्षा देना है तो फिर तो कुछ क्राइटेरिया करना है कि भाई ये इतने टैलेंट्स होगा, क्योंकि उसको भी जो बिजनेस देना है टैलेंट्स के लायक देना है। सपोज दस बिजनेस है उनके, सबको तो नहीं दे सकता है ना, किसी की कुछ खासियत है किसी की, तो किसी में राजा क्वालिटी संस्कार है, किसी में दास क्वालिटी है, तो ऐसे कैसे सबको एक ही, जब एक दो हो तो चलो हक इक्वल हक दे सकता है। तो लक्ष्मी नारायण का राज्य था, बाबा ने समझा है लक्ष्मी नारायण के मंदिर में सबसे, लक्ष्मी नारायण के मंदिर सबसे जास्ती बनाते हैं। बिड़ला आदि जो मंदिर बनाते हैं वह यह नहीं जानते कि लक्ष्मी नारायण को ये बादशाही कहाँ से मिली, कितना समय राज्य किया, फिर कहाँ चले गए, कुछ भी नहीं जानते। तो जैसे गुड़ियों की पूजा हुई ना, इसको कहा जाता है भक्ति। बड़े याद कर रहे हैं बाबा। हाँ दीपिका बहन, आप शांत कैसे बैठे हो?
इसने बात करी थी पर ठीक है, it will take some time.
Damayanti. <laughs> अभी और बाबा रोज रोज याद दिला रहे, रिमाइंडर कर रहे बाबा। हम्म, याद कभी जिम्मेवारी समझना होगा। तो बाबा कहते हैं फिर कहाँ चले गए कुछ भी नहीं जानते। तो जैसे गुड़ियों की पूजा हुई ना, इसको भी कहा जाता है भक्ति। मुझे लगता है वो भी बात है कि जिन्होंने मंदिर बनाया वो तो अब रहे नहीं ना,
बहुत बहुत टाइम हो गया वो एल्डेस्ट
वो तो जनरेशन अभी चला रही होगी ना।
बिल्कुल।
हाँ
थर्ड जनरेशन है ये थर्ड जनरेशन है।
लेकिन वो भी आत्मा तो यही है ना। लेकिन दीदी वो आत्मा तो यही है ना जो मंदिर बनवाई।
हाँ, थर्ड जनरेशन होगी। कौन सी?
हाँ इसका ट्रस्ट के अंदर है।
अच्छा, वो ट्रस्ट के अंदर है, तो वो फिर मतलब इतना उन लोग इंटरेस्ट भी नहीं लेते उस तरह से। हाँ, हम्म, राइट है। लेकिन अब बाबा की नजर है, मतलब उस आत्मा का कल्याण होना है तभी बाबा की नजर है।
देखिए दीदी क्या है ना कि बिरला फैमिली तो बहुत बड़ी थी, पर उसमें जीडी बिरला जिन्होंने मेन ये सारा एम्पायर खड़ा किया, उनके बड़े भाई थे Jugal Kishore Birla, and he was unmarried. तो ये मंदिरों का सारा कॉन्सेप्ट उन्हीं का ही था, और भाइयों को इतना नहीं था।
वो नहीं है।
वो तो बहुत बहुत टाइम हो गया। बहुत।
अच्छा, और वो उनकी कोई जनरेशन रही नहीं।
हाँ।
हम्म, तो चलो, जो भी बाबा की नजर है, मतलब होना है, इनका कल्याण होना है।
दमयंती बहन भी तो वही उसी कुल से हैं जी, उसी डायनेस्टी से हैं।
हाँ, तो इसलिए जिम्मेवारी है ना फिर। तो बाबा कहते हैं जैसे गुड़ियों की पूजा हुई, इसको कहा जाता है भक्ति। आप ही पूज्य फिर आप ही पुजारी। पूज्य और पुजारी में बहुत फर्क है, उनका भी अर्थ होगा ना। पतित उनको कहा जाता है जो विकारी है। क्रोधी को पतित नहीं कहेंगे, जो विकार में जाते हैं उनको पतित कहा जाता है। इस समय तुमको ज्ञान अमृत मिलता है। ज्ञान का सागर है ही एक बाप। बाप ने समझाया है, ये भारतीय सत्व प्रधान ऊंच थे ऊंच था, अभी तमो प्रधान है। ये तुम्हारी बुद्धि में है। यहाँ कोई राजा ही तो है नहीं, ये है ही प्रजा का प्रजा पर राज्य। सतयुग में बहुत थोड़े होते हैं, अभी तो कितने हैं। विनाश की तैयारियां भी होती है। दिल्ली परिस्तान तो बनना ही है, परंतु ये कोई नहीं जानते, ये कोई जानते नहीं है। वो तो समझते हैं ये New Delhi है। इस पुरानी दुनिया को पलटाने वाला कौन है, ये किसको पता ही नहीं है। दुनिया बनाने वाले बोला, पर अब कब दुनिया बनाई, कैसे बनाते हैं, कैसे ट्रांसफॉर्म करते हैं, ये ये तो कुछ पता ही नहीं है। दुनिया बनाने वाले क्या तो उन्होंने दुनिया बनाई।
समझाने वाला तो एक ही बाप है। अभी तुम बच्चे नई दुनिया के लिए तैयारी कर रहे हो, कौड़ी से हीरे मिसल बन रहे हो। भारत कितना सॉल्वेंट था, दूसरा कोई धर्म ही नहीं था। शुरू में बाबा ने बताया दूसरा कोई भाषा नहीं थी, अब दूसरा कोई धर्म ही नहीं था, तो एक धर्म एक भाषा। अभी तो अनेक धर्म है। अब रहमदिल बाप को याद करते हैं। भारत सुखधाम था, यह भूल गए। अब देखो धर्म एक था, लेकिन फिर भी उसके कोई वो नहीं था। जैसे जब हम कहते हैं हिंदू धर्म तो सबके घर में वो एक छोटी सी तस्वीर मिलेगी या कोई मंदिर मिलेगा। इसी तरह मुस्लिम है तो कुछ न कुछ वो इसके, अ, इस तरह के मिलते हैं। बट वहाँ एक धर्म है, आदि सनातन देवी देवता धर्म, तो क्या मिलेगा सबके घर में? कुछ सिंबल है, कुछ मिलेगा सिंबल?
मंदिर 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 मिलेगा।
लक्ष्मी नारायण की चित्र दीदी।
विष्णु का लोगो जो उनका उस समय का लोगो होगा ना, जो तख्त के पीछे होगा, जो डायनेस्टी है, बस वही मिलेगा और खुद के अपने होंगे
सतयुग में। हाँ, डायनेस्टी अलग है, धर्म,
और कुछ नहीं होगा।
धर्म अर्थात धारणा, एक्चुअली धर्म अर्थात धारणा।
संस्कार।
मुस्लिम धर्म मतलब जीवन में क्या धारणाएं होनी थी वो धर्म में बताया। बुद्धिज्म धर्म मतलब दया और नॉन वायलेंस की धारणा। तो धर्म कोई चिन्ह नहीं है, तो वहां वो धारणा स्वरूप है। एक ही धर्म था। अभी ये भारत बिल्कुल पट आकर पड़ा है। कहते भी है बरोबर क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले भारत स्वर्ग था। अभी ये भारत बिल्कुल पट आकर पड़ा है। गाते भी है भारत हमारा देश सबसे ऊंचा था। नाम ही था हेवन स्वर्ग। भारत की महिमा का भी कोई को पता नहीं। बाप ही आकर भारत की कहानी समझाते हैं। भारत की कहानी माना, ये बहुत अच्छी बात बाबा ने कही, दुनिया की कहानी। भारत इट्स लाइक हीरो की कहानी, मतलब पूरे फिल्म की कहानी, मतलब वही फिल्म है जो हीरो की कहानी है। तो भारत की कहानी माना दुनिया की, इसको ही शास्त्रों में कौन सी कहानी बताई? सत्यनारायण की कहानी कहा जाता है। बाप ही बैठ समझाते। पूरे पांच हजार वर्ष पहले भारत में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, जिन्हों के चित्र भी है, परंतु उन्हों को ये राज्य कैसे मिला? सत्युग के आगे क्या था?
सतयुग के पहले क्या था, संगम के आगे क्या था, कलयुग। यह है संगम युग जिसमें बाप को आना पड़ता है। क्योंकि जब पुरानी दुनिया को नया बनाना हो तभी मुझे आना पड़ता है। वो पीरियड भी तो होगा ना, एक है ओल्ड, ओल्ड मकान और वही मकान न्यू बन गया, तो ऐसे कैसे न्यू बना? एक पीरियड तो आया होगा ना जिसमें पूरा रेनोवेशन चला। तो रेनोवेशन का पीरियड कौन सा है? और वो सबसे डिफिकल्ट पीरियड होता है, नहीं होता है? घर में जब रेनोवेशन पेंटिंग चलता है ना, वो सबसे डिफिकल्ट होता है। इससे तो कहते हैं वो पुराना अच्छा, जब वो इतना हलचल होती है ना ऊपर नीचे, लेकिन वो हलचल के कारण एक नया स-, तो इसलिए संगम युग है वो रेनोवेशन पीरियड जिसमें बाप को आना पड़ता है। फिर मेरे लिए कह दे दिया सर्वव्यापी युगे युगे आता हूँ, तो मनुष्य ही मूंझ गए। संगम युग को सिर्फ तुम जानते हो, तुम कौन हो, बोर्ड पर लिखा हुआ है प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारी। अच्छा, ब्रह्मा का बाप कौन? शिव, ऊंचते ऊंच। पीछे ब्रह्मा, फिर ब्रह्मा द्वारा रचना होती है। प्रजापिता तो जरूर ब्रह्मा को ही कहा जाता है, शिव को प्रजापिता नहीं कहेंगे। ब्रह्मा प्रजापिता और शिव है, शिव क्या है?
आत्माओं के पिता।
परम पिता।
परम पिता।
वो प्रजापिता, वो परम पिता। तो इसलिए फर्क देखो, नाम प्रजा तो वो भी है और वो भी है, लेकिन क्यों उसको परम पिता कहा, क्यों उसको प्रजापिता कहा? बाबा कहते मूंझ गए हैं। प्रजापिता तो जरूर ब्रह्मा को कहा जाता है। शिव सभी आत्माओं का निराकार बाप है, तो जो सभी का बाप है वो परम। सुप्रीम कोर्ट का जो, जो भी, अ, मतलब, अ, क्या बोलते हैं उसको, अ, डिसीजंस होते हैं, वो हर कोर्ट को यू लागू होता है। हम्म, कैसे गुलाब भाई? और हाई कोर्ट के डिसीजंस
हाई कोर्ट के डिसीजन लोअर कोर्ट को, लोअर कोर्ट
उस पर्टिकुलर स्टेट के अप्लाई होता है ना।
नहीं नहीं नहीं, लोअर कोर्ट, सभी लोअर कोर्ट।
लोअर कोर्ट भी है। अब जिल-, बॉम्बे हाई कोर्ट का डिसीजन किसके लिए होगा?
हर, हर एक जगह अप्लीकेबल होता है वो, हर एक जगह।
हर एक जगह पूरे इंडिया को,
हाँ, पूरे इंडिया में मा, मा, मान, हाँ, मानते हैं।
पूरी इंडिया मानेगा।
हाँ, हाँ, मानेंगे।
दिल्ली हाई कोर्ट का पूरी इंडिया मानेगा, ऐसा?
दिल्ली, हाँ, दिल्ली हाई कोर्ट का और हाँ काम आता ही उनको। तो
अच्छा, बॉम्बे हाई कोर्ट का।
तो फिर सुप्रीम कोर्ट का हाई कोर्ट भी मानना पड़ता है।
हाँ, ओके। तो मतलब परम आत्मा है ना मनु शिव बाबा, तो वो सभी आत्माओं का पिता है। प्रजापिता, ब्रह्मा को प्रजापिता कहा, तो डिफरेंस तो है ना। तो फिर यहाँ आकर प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट करते हैं। बाप समझाते मैंने इसमें प्रवेश किया, उन द्वारा तुम मुख वंशावली ब्राह्मण बने हो। ब्रह्मा द्वारा ही तुमको ब्राह्मण बनाए, फिर देवता बनाता हूँ। ब्रह्मा किसका बच्चा है? ब्रह्मा के बाप का कोई नाम नहीं है, वह है निराकार शिव, निराकार बाप। वह आकर इनमें प्रवेश कर अडॉप्ट करते हैं, मुख वंशावली बनाते हैं। बाप कहते हैं मैं इनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ, यह हमारा बन जाता है। संन्यास धारण करते। किसका संन्यास? पांच विकारों का। घर बार छोड़ने की दरकार ही नहीं है। गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र रहना है। मामेकम याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। यह यही योग है जिससे खाद निकल जाती है और तुम सतो प्रधान बन जाते हो। भक्ति में तो भल कितने भी गंगा स्नान करे, जप तप आदि करे, फिर भी नीचे उतरना ही है। सतो प्रधान थे, अब तमो प्रधान है। फिर सतो प्रधान कैसे बने? सो सिवाय बाप के कोई रास्ता बता न सके। बाप तो बिल्कुल ही सहज रीति समझाते हैं, मामे कम याद करो। ये आत्माओं से बात करते हैं बाबा, मुझे याद करो। कोई गुजरातियों व सिंधियों से बात नहीं करते। पर्टिकुलर कम्युनिटी बेस्ड नहीं है, चाहे वो सिंध में शुरू हुआ। तो यह है ही रूहानी ज्ञान। इसलिए आ, मुझे जो बहुत आ, कई बार वो अच्छा लगता था पॉइंट बाबा का, जब भक्ति भी करते थे, कि देखो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी बेस्ड नहीं है उनका। और जब जो चीज कम्युनिटी बेस्ड नहीं होती ना, उसको आपको बहुत आ, मतलब इतना न्यूट्रल रखना पड़ता है, ताकि गुजरातियों को भी लगे, आ, मतलब इंडिया के जितने भी भाषा, प्लस ब्राजीलियन को भी लगे, श्रीलंकन को भी लगे, मेरा है ये, मेरे लिए है, तो उसको कितना न्यूट्रल रखना पड़ेगा। कोई ऐसे मतलब जैसे कहीं वो होता है, ये इस पर्टिकुलर सपोज वो संत वहां से निकलते हैं, तो वो पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए वो बहुत कुछ बोलते हैं, तो उससे वो उसको यूनिवर्सल नहीं कर सकते उनके टीचिंग्स को। तो परमात्मा मतलब ही यूनिवर्सल।
और यूनिवर्सल के लिए उसको बहुत न्यूट्रल रखना पड़ता है। इसलिए बाबा कहते हैं मैं कोई गुजराती या सिंधियों से बात नहीं करता हूँ, मैं बात करता हूँ किससे? किससे बात करता हूँ? आत्माओं से।
आत्माओं से।
रूहों रूहों से।
तो ये है ही रूहानी ज्ञान। शास्त्रों में है जिस्मानी ज्ञान, रूह को ही ज्ञान चाहिए, रूह ही पतित बनाया है, उसको ही रूहानी इंजेक्शन चाहिए। बाप को कहा जाता है रूहानी अविनाशी सर्जन। देखो आत्माओं से बात करते हैं तो आत्माओं के विकार के बारे में बताते हैं, तो चाहे वो ब्राजीलियन हो उसमें भी ये पांच विकार है, नहीं है? मेडिकल साइंस सब जगह एक जैसा है, लॉ तो फिर भी चेंजेस होते हैं लीगल में, मेडिकल में चेंज नहीं होता है सब जगह, क्योंकि शरीर सबका एक है, श्रीलंकन हो या ब्राजीलियन हो या न्यूजीलैंडर हो, तो इसलिए शरीर का ज्ञान भी सब जगह एक जैसा होगा। इसी तरह आत्मा और आत्मा के विकार, तो इसलिए वो ज्ञान यूनिवर्सल होगा। बाप सम कहते हैं मैं ही आकर सब बच्चों को स्वर्गवासी बनाता हूँ, तुम भी समझते हो बरोबर हम स्वर्गवासी थे, कलयुग को नर्क कहा जाता है, अब नर्क का भी अंत है। भारतवासी इस समय रौरव नर्क में पड़े हैं, गहरे नर्क में, इसको सॉवरेनिटी भी कहेंगे, लड़ते झगड़ते रहते हैं सब जगह। अब बाप स्वर्ग में ले जाने लायक बनाते हैं तो उनका मानना चाहिए ना, अपने धर्म शास्त्र को भी मानना चाहिए। बाप को नहीं जानते। बाप कहते मैंने तुमको पतित से पावन बनाया था। किसी कृष्ण ने बनाया? किसने बनाया? कृष्ण तो पावन नंबर वन था, उनको कहते भी है श्याम सुंदर। कृष्ण की आत्मा पुनर्जन्म लेते लेते अब श्याम बनी है, काम चिता पर बैठ काले बन गए। जगतम्बा को काली क्यों दिखाते हैं ये कोई नहीं जानते। जैसे कृष्ण को काला दिखाया है वैसे जगतम्बा को भी काला दिखाते हैं। नहीं, कृष्ण के काला का रीजन है। अच्छा, जगतम्बा के काला का क्या रीजन है? दुर्गा को काला क्यों दिखाया? मतलब कई देवियों को काला दिखाया है ना।
काली को दिखाया है, जगदम्बा काली नहीं दिखाते, जगदम्बा तो कोई दिखाते।
हाँ, तो उसके रीजन बताया है कुछ?
शास्त्रों में कोई कारण नहीं है, वो तो अपने को पता है।
हम्म।
वही विकारों का ही है।
नहीं, वो तो है, शास्त्रों में रीजन नहीं बताया ना, वो तो हम लोग को तो पता ही है।
हम्म, वो तो कृष्ण का भी नहीं बताया।
क्योंकि श्याम सुंदर का तो बताया है, कालिया नाग नाथा था ना, इसलिए काला है,
हम्म।
तो वैसे काला नहीं है। तो बाबा कहते हैं अब तुम काले हो फिर सुंदर बनते हो, श्याम सुंदर, ये है रीजन। तुम समझा सकते हो भारत बहुत सुंदर था। अच्छा, सुंदरता देखनी हो तो कहाँ जाए? अजमेर, सोनी द्वारिका में देखो। हम्म, बाबा अजमेर को बहुत याद करते हैं। अजमेर का स्वर्ग कई बार प्लान बनाया लेकिन हुआ नहीं।
तो व्हाट्सएप पर पूरा अवेलेबल है उस मंदिर की डिटेल।
हाँ, पर वो व्हाट्सएप तो व्हाट्सएप है, फील तो जाने के बाद ही होता है। तो बाबा कहते, वैसे कहते हैं कि पहले बहुत ही ब्यूटीफुल था, अभी इतना थोड़ा फर्क आ गया है। स्वर्ग में किसने देखा है अजमेर का स्वर्ग का मॉडल? <laughs> किसने नहीं देखा है? शारदा बहन ने देखा है। अच्छा, हाँ, ओके, वेरी गुड। तो बाबा कहते हैं स्वर्ग में सोने हीरो के महल थे, अब तो पत्थर के सब तमो प्रधान है। तो बच्चे जानते शिव बाबा ब्रह्मा दादा दोनों इकट्ठे, इसलिए कहते बाप दादा। वर्षा शिव बाबा से मिलता है। अगर दादा से कहेंगे तो बाकी, अगर वर्षा दादा से मिलेगा तो बाकी शिव के पास फिर क्या है? वर्षा शिव बाबा से मिलता है ब्रह्मा द्वारा। ब्रह्मा द्वारा विष्णुपुरी की स्थापना है। अभी तो रावण राज्य है, सिवाय तुम्हारे सब नरकवासी है। तुम अभी संगम पर हो, अभी पतित से पावन बन रहे हो, फिर विश्व के मालिक बन जाएंगे। यह कोई मनुष्य नहीं पढ़ाते हैं। तुमको मुरली कौन सुनाता है? <laughs> देखो कई बार आजकल कह देते ना हम आ, ना उनकी मुरली सुनते हैं, उस बहन की मुरली सुनते हैं, मतलब एक नाम आ जाता है बहन का। मुरली कौन सुनाता है? मुरली शिव बाबा की है। तुमको मुरली कौन सुनाता है? शिव बाबा, चाहे वो निमित्त पढ़ने वाला कोई भी हो। परम धाम से आते हैं, पुरानी दुनिया पुराने शरीर में। चलो भाई शिव बाबा को याद करो एक मिनट। देखो बाबा मेरे लिए परम धाम से आए, एकदम सामने बैठे, बच्चों को मुरली सुना रहे, ब्रह्मा का रथ सामने बैठा है। तो मुरली सुनाते शिव बाबा परम धाम से आते हैं, पुरानी दुनिया पुराने शरीर में। अच्छा, अगर ये कोई को निश्चय हो जाए कि भगवान वहां से आते हैं और यहाँ बैठ के सुनाते हैं मधुबन में, अगर ये कोई को निश्चय हो जाए तो क्या हो जाए?
क्यू लग जाए, लाइन लग जाए।
लाइन लग जाए। ये अगर पता चल जाए तो क्या हो?
मिलने बगैर नहीं रहेंगे।
हाँ, बाबा कहते हैं फिर तो बाप से मिलने के सिवा रह ना सके। कहे बेहद के बाप को तो मिलो, मिलो, ठहर ही नहीं सकेंगे। ऐसे ही होता था ना दादियों के समय जब वो कोर्स कराती थी ना, कि उनका एक ही फोकस था कि भगवान इसके तन में आकर अभी ज्ञान सुना रहे हैं, और लेकिन वो तुमको सातवें दिन मिलेगा, और वो सात दिन क्या इंतजार करता है। <laughs> तो ये जो कोर्स कराने वाले ना, ऐसे फोर्स भरो, वो तो लगन लग।
अब दीदी अब जो नए हैं ना उनको ये होना चाहिए मन में कि देखें कौन सी जगह पे आते थे।
हाँ, कौन सी जगह में होती है, हाँ, कि कहाँ कौन सी जगह भगवान आते हैं, देखे तो सही कितना हिस्टोरिकल होगा।
हाँ, कितना मन, मंदिर गुरुद्वारों में जाते हैं कि इसलिए कि यहाँ आए थे गुरु, तो वहां खुद निराकार परमात्मा आए थे।
हाँ, निराकार परमात्मा हजारों बार आए, वो, वो स्थान कैसा होगा। इसलिए आ, जो सबसे ये जो रशियन साइंटिस्ट ने जब रिसर्च किया था तो उनका वो जो आ, आ, मतलब उसमें पॉइंट्स देते हैं कि सबसे पावरफुल वाइब्रेशंस, तो उन्होंने वर्ल्ड का रिसर्च किया, ये दस साल पहले की बात है। तो सबसे पावरफुल वाइब्रेशंस शांति स्तंभ से लेकर जो मेडिटेशन हॉल तक का वो वाइब्रेशन नंबर वन आया था उनका। फिर उन्होंने बाकी और सब जगह का किया, लेकिन वो वाला जो स्थान है नंबर वन आया। तो बाबा कहते हैं तो क्या होना चाहिए? हाँ दीपिका बहन ले चलो अभी मुझे मधुबन ले चलो। <laughs> अभी मधुबन जाना है, अभी तो चलो ड्रामा अनुसार, ड्रामा का ये भी एक सीन है, मधुबन भी बंद है अभी। तो बाबा कहते कहे हमको बेहद के बाप को तो मिले, ठहर ही नहीं सकेंगे। कहेंगे बेहद का बाप जो स्वर्ग का मालिक है उनके पास हमको फौरन ले चलो, देखे तो सही शिव बाबा का रथ कौन सा है। ब्रह्मा बाबा थे उस समय। बाबा कहते अगर उनको ना बच्चे को मिलने की तड़पन नहीं होएगी तो मतलब उसने समझा नहीं है।
मट्टू जी होते थे। आ, कश्मीर में शांतिबेन जी गीताबेन जी जब होते थे तो सबसे पहले मट्टू जी निकले। सिंधी फैमिली के थे, वो वहाँ के थे। तो वो युगल निकले, बाबा को लिखा कि बाबा ये युगल निकला है। बाबा कहते नहीं, बाबा नहीं बिलीव करेगा। उन्होंने फिर पत्र लिखा, बाबा मुझे तो आपसे बहुत मिलने का दिल कर रहा है। फिर बाबा कहते हैं हाँ अब बच्चा निकला है। <laughs> फिर वो बाबा का डायरेक्ट बच्चों के साथ कनेक्शन होता था साकार में। तो वो मट्टू जी फिर पत्र लिखा, बाबा की पत्र चला, दूर भी था जम्मू कश, कश्मीर के। फिर दिल्ली आए बाबा, तो पहले बाबा ने बाबा ने बोला बुलाओ बच्ची को। तो ऐसे होता था, तो फौरन ले चलो। देखे तो इसी शिव बाबा का रथ कौन सा है। वो लोग भी घोड़े को श्रृंगारते हैं, वो घोड़े को श्रृंगारते हैं ना, वो किसका था? हुसैन का घोड़ा। पटका निशानी रखते। वह रथ था मोहम्मद का जिसने धर्म स्थापन किया। भारतवासी फिर बैल को तिलक दे मंदिर में रखते हैं, समझते इस पर शिव की सवारी हुई। वो घोड़े का करते, हम बैल का रखते। अब बैल पर तो कोई शिव की शंकर ना शंकर की सवारी है, कुछ भी समझते नहीं। शिव निराकार है, वो कैसे सवारी करेंगे? टांगे चाहिए जो बैल पर बैठ सके। यह है अंधश्रद्धा। अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग।
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग, thank you Baba.
धारणा के लिए सार है, बाप से जो ज्ञान अमृत मिलता है उस अमृत को पीना और पिलाना है। उस अमृत को पीना और पिलाना है। पुजारी से पूज्य बनने के लिए विकारों का त्याग करना है। पुजारी से पूज्य बनने के लिए विकारों का त्याग करना है। दूसरा है, बाप जो स्वर्ग में जाने के लायक बना रहे हैं उनकी हर बात माननी है। पूरा निश्चय बुद्धि बनना है।
बाय बाय। चलो।
पूरा निश्चय बुद्धि बनना है, बाप की उनकी हर बात माननी है। अच्छा, दूसरा है वरदान, अपने संपूर्ण स्वरूप के आह्वान द्वारा आ, आवागमन के चक्र से छूटने वाले लक्की सितारे भव, अपने संपूर्ण स्वरूप के आह्वान द्वारा आवागमन के चक्र से छूटने वाले लक्की सितारे भव। अब अपनी संपूर्ण स्थिति व संपूर्ण स्वरूप का आह्वान करो तो वही स्वरूप सदा स्मृति में रहेगा। फिर जो कभी ऊंची स्थिति कभी नीची स्थिति में आने जाने का चक्र चलता है, बार बार स्मृति और विस्मृति के चक्र में आते हो, इस चक्र से मुक्त हो जाएंगे। वे लोग जन्म मरण के चक्र से छूटना चाहते हैं और आप लोग वो चाहते कि जन्म मरण के चक्र से ही छूटे, खत्म। और हम चाहते हैं व्यर्थ बातों से छूटे, ये कभी ऊपर कभी नीचे, ये स्थिति से छूटे, स्मृति विस्मृति से छूटे। तो हमारा ये यादगार को उन्होंने, ये पुरुषार्थ का उन्होंने ले लिया कि जन्म मरण से छूट जाओ, और आप लोग व्यर्थ बातों से छूटना चाहते हैं, छूट व्यर्थ बातों से छूट चमकते हुए लकी सितारी बन जाते हो। तो ये भी चक्र है, व्यर्थ बातों का चक्र। तो ये चक्र से बाबा छूट छोड़ना छुटवाते हैं, आवागमन का चक्र। तो ये
दीदी आवागमन का चक्र कुछ समझ नहीं आया। आवागमन तो वही हो गया कि मतलब
आना जाना, न न नीचे आओ न ऊपर जाओ, ऊपर मोक्ष में बैठे रहो, इसको दुनिया में कहते हैं आवागमन।
तो तो बाबा तो बाबा हमें थोड़ी छुड़वाना चाहते हैं इसको, वरदान समझ नहीं आया मुझे।
आवागमन।
वो तो चाहते हैं कि आओ आप, मतलब आके चौरासी जन्म लो पूरे।
बाबा कहते कि वो लोग वहां से छूटना चाहते हैं और हम लोग स्मृति विस्मृति के चक्र से छूटना चाहते हैं कि ये जो बार बार स्मृति विस्मृति हो जाती और व्यर्थ में व्यर्थ बातों के चक्र से छूटना चाहते हैं, कभी समर्थ कभी व्यर्थ, कभी स्मृति कभी विस्मृति। ये हमारा संगम युग का जो पुरुषार्थ है, उन्होंने कह दिया मोक्ष हो जाए। ये वाला संस्कारों को चेंज करते, उन्होंने सोचा संसार को ही चेंज कर दो। बाबा हमें संस्कारों को चेंज करना सिखाते हैं। ये पूरी नॉलेज है संस्कारों की। इसलिए बाबा ने कई मुरली आज पढ़ रही थी कि संस्कार का चेंज ये पुरुषार्थ है। और संस्कार जितने हम यूज करेंगे वो संस्कार को, वो संस्कार पक्के होते हैं। जिद के संस्कारों को यूज करो, जिद पक्का मतलब वो और रिफाइन होता है और उसमें एक्सपर्टीज होती जाती है। फिर जैसे कोई ज्ञान सुनाता है, वो बार बार यूज करेगा तो उसमें एक्सपर्टीज होगी। तो कोई भी संस्कारों को बार बार यूज करेंगे उसमें एक्सपर्टीज होंगी, और एक्सपर्टीज होंगी तो वो और सहज हो जाएगा, और सहज हो जाएगा और फिर वो परमानेंट होगा। और तीसरा क्वालिटी, तो एक तो उसमें रिफाइननेस आएगी, परमानेंट होगा, और तीसरा वो परिवार बनेगा, क्योंकि परमानेंट हो गया फिर वो उसका परिवार भी साथ में आएगा। एक बार कोई भी संस्कार आ जाए, किसी में ना अवॉइड करने का संस्कार होता है, अवॉइड करो, अब क्या होगा, बार बार हम यूज करते रहेंगे उसको, अवॉइड करना, अवॉइड करना, तो अब उसके दूसरे परिवार भी फिर वो परमानेंट हो जाएगा। मैसेज है, जवाब नहीं देते, अवॉइड करने का नेचर है, तो उसका संस्कार क्या बनेगा, परिवार कौन सा होगा अवॉइड करने का, फिर उसका परिवार है, हेट्रेड है, इस तरह से डिस्टेंसिंग करना,
बहानेबाजी, झूठ बोलना, ये सब भी आ जाएगा।
बहानेबाजी,
जहाँ दिखेंगे मुंह मोड़ के चले जाएंगे।
झूठ बोलना,
एक का तो यहाँ तक हुआ कि वो इस पार्टी में आ रहे हैं तो मेरे को नहीं आना।
मुंह मोड़, हाँ ये देखो, मतलब ये संस्कार बहुत ही डीप मुरली थी कि इसलिए कोई भी संस्कारों को जब पता है हम उसको बोलेंगे आज नहीं उठाना, छोड़ दो, कल उठ जाऊंगी, अच्छा कल नहीं उठाना, परसों उठ जाऊंगा, इमीडिएटली, क्योंकि एक बार वो रिफाइन हो जाएगा ना फिर बहुत डिफिकल्ट होगा। तो बाबा ने आज ये बोला कि अपने संपूर्ण स्वरूप को, तो मैं लकी सितारे, लकी सितारा आत्मा हूँ। तो ये बार बार स्मृति विस्मृति का चक्कर से छूटना है, कंटिन्यूस याद रहे, कंटिन्यूस व्यर्थ संकल्प आप मुझे करना ही नहीं है। ये नहीं आज हुआ फिर कल नहीं हुआ फिर परसों हुआ, स्थिति नीचे ऊपर नहीं हो। ये है लकी सितारे। तो ये वाला स्वमान से हम आत्मा की स्मृति करेंगे। स्लोगन है किसी भी विघ्न के वश होना अर्थात डायमंड पर दाग लगाना। विघ्न के वश नहीं होना, विघ्न आए जरूर, विघ्नों को चाय पानी मत दो, उसको कहेंगे वश होना।
अच्छा, आज का ये अव्यक्त इशारे है, ट्वेंटी एट है ना आज का। तो योग बल वाली शांत स्वरूप आत्मा एकांतवासी होने के कारण सदा एकाग्र रहती है और एकाग्रता के कारण विशेष दो शक्तियां सदा प्राप्त होती है, एक परखने की और दूसरी निर्णय करने की। यही दो विशेष शक्तियां व्यवहार व परमानंद परमार्थ दोनों की सर्व समस्याओं को हल करने का सहज साधन है। परखना और निर्णय करना, राइट परखना और राइट निर्णय करना, और उसके लिए चाहिए एकाग्रता की शक्ति। और एकाग्रता आती है एकांतवासी होने से। एक के अंत में खोना, कितना कनेक्शन है। अच्छा जी, आज का पुरुषार्थ वही होगा जो मुरली तो हमने पूरी कर ली।